हेलो गाइस, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल द आयुर्वेद में। गाइस कभी कभी क्या होता है, आपके चेहरे पे बहुत सारे दाग धब्बे हो जाते हैं, झाइयाँ हो जाती हैं, कील मुहासे हो जाते हैं, कील मुहासों के निशान हो जाते हैं और आँखों के नीचे काले घेरे हो जाते हैं। कोई भी क्रीम लगाने से वो ख़त्म नहीं होते, आप बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। सारी चीज़ें लगा लगा के थक हार जाते हैं, तब भी आपको कोई फ़ायदा, कोई रिज़ल्ट नज़र नहीं आता। सो गाइस, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं आपके जो दाग धब्बे हैं, झाइयाँ हैं, कील मुहासे हैं जो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहे। सो गाइस, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक नया और घरेलू नुस्खा। ये देखिए गाइस, ये हमने यहाँ पे ली है शक्कर और हमने यहाँ पे लिया है एलोवेरा। एलोवेरा मेरे घर का ही है, ये पत्ती वाला एलोवेरा है। अगर आप आपके घर पे एलोवेरा नहीं है तो आप मेडिकल वाला एलोवेरा भी इस्तेमाल कर सकती हैं। गाइस चलिए हम आपको बताते हैं स्क्रब बनाना। अगर आप ये स्क्रब लगाएंगे तो बाहर का स्क्रब भूल जाएंगे। एक बार इसका इस्तेमाल करके देखिए, आपको एक ही बार में आपके आंखों के नीचे जो काले घेरे हैं उनमें फ़र्क नज़र आएगा और जो आपकी झाइयाँ हैं, दाग धब्बे हैं, आप उनसे बहुत ज़्यादा परेशान हो गए हैं, वो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रही हैं, तो इस स्क्रब को एक बार आप इस्तेमाल करेंगे, आपको एक ही बार में फ़र्क नज़र आएगा। चलिए हम आपको बताते हैं आपको स्क्रब कैसे बनाना है। ये हमने एलोवेरा ले लिया है और हमें इस तरीके से इसे छील लेना है। ये देखिए, इसे हमने छील लिया है। अब हम आपको बताएंगे आपको इसका स्क्रब बना के कैसे लगाना है। ये देखिए गाइस, आपको इस तरीके से लेना है और आपको अपने सारे चेहरे पे इस तरीके से स्क्रब अच्छी तरह से मसाज करनी है, स्क्रब करना है। इस तरीके से आपको स्क्रब करना है। अच्छी तरीके से आप इसको अपने चेहरे पे स्क्रब कर लें। आपके चेहरे के दाग धब्बे, झाइयाँ, झुर्रियाँ और जो आँखों के नीचे काले घेरे हैं, एक ही बार में सारे ख़त्म हो जाएंगे। आपको एक ही बार में इसका फ़र्क नज़र आएगा। आप बहुत सारी क्रीम लगा लगा के थक चुके हैं तो इस स्क्रब को एक बार ज़रूर लगाएं। ये देखिए गाइस, इस स्क्रब को एक बार आप ज़रूर लगाएं। इस इस हाथ में और इस हाथ में आपको फ़र्क नज़र आता होगा। ये देखिए गाइस, गाइस, इस स्क्रब को आप एक बार ज़रूर लगा कर देखें, आपको एक ही बार में इसका फ़र्क नज़र आएगा। एक ही बार लगाने से आपके चेहरे के दाग धब्बे, झाइयाँ, झुर्रियाँ, जो डार्क सर्कल हैं, जो आँखों के नीचे काले घेरे हो गए हैं, आप एक बार इसे ज़रूर इस्तेमाल करें। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो लेकर, तब तक के लिए धन्यवाद।